कतर के दौरे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देर रात दोहा पहुंचे हैं।
कतर की राजधानी दोहा में प्रधानमंत्री का भव्य स्वागत किया गया।
इस दौरान भारतीय समुदाय द्वारा मोदी मोदी भारत माता की जय के नारे भी लगाए गए।
एयरपोर्ट के बाहर मोदी मोदी के नारे भी सुनाई दिए।
भारत इतना मजबूत हो गया है इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली कि भारत जो है वो निकल के तो दुनिया में जा रहा है।
और इस वक्त वो सर चढ़ के बोल रहा है।
बहुत अच्छा।
जो कतर के अमीर हैं कि आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने वो जो आठ इंडियन नेवी के लोग थे उनको छोड़ा।
आज मो, आज मोदी साहब ने एक और चीज को वहां पे प्रमोट किया है, भारत मार्ट को।
इंडिया का ग्लोबल इन्फ्लुएंस और बढ़ती मेडिकल डेवलपमेंट के चलते कतर ने भी समझ लिया है कि भारत के साथ अच्छे संबंध रखना उनके लिए भी फायदेमंद है।
यूएई के अंदर पहले वहां पे ड्रैगन मार्ट है जो चाइना की मार्ट है, जिसके अंदर हर चीज मुयस्सर होती है। आज Modi ji ने इफ्तिताह कर दिया है भारत मार्ट का।
कतर की राजधानी दोहा पहुंचने पर भारतीय समुदाय और कतर के लोगों ने उनका जोरदार स्वागत किया।
कि उन्होंने एक कार्ड वहां पे इंट्रोड्यूस कराया रुपया, जिससे भारतीय करेंसी प्रमोट होगी। एक तो ये बहुत बड़ी सिग्निफिकेंट बात है।
और वो कह रहे हैं कि जब मेरी थर्ड टर्म आएगी तो इंडिया थर्ड बड़ी इकोनॉमी होगी।
मैं बहुत जिम्मेदारी से ये बात कह रही हूँ कि आने वाले दस साल में पाकिस्तान मात्र एक ऐसा देश होगा जो कब्रिस्तान होगा, मात्र एक ऐसा देश होगा, क्योंकि आप अल कुरान के हिसाब से भी आपका देश अपने आप को मॉडिफाई करने को तैयार नहीं है। अब मैं आपको बात एक बात बताती हूँ कि देखिए, कल जब Modi ji पहुंचे, बड़े बैंड बाजा के साथ जब उनकी उनकी एंट्री होती है ना, अल्लाह की कसम मेरे मेरे तो कान वान सब लाल हो जाते हैं, चेहरा वेहरा देखो शाइन कर रहा है मेरा। मुझे मैं उनको देखती हूँ ना कि मेरे भारत के प्रधानमंत्री के लिए जिस देश में हम जाते हैं अपने अफजल अरकान के लिए मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा, वहां पर मेरे Modi ji को मेरे प्रधानमंत्री के लिए ये बाबा रे बाबा पूरा आलिशान तरीका। तो मोहम्मद बिन जैद साहब ने उनको उनको बहुत अच्छे से होस्ट किया और होस्ट करने के बाद उनको जब मीटिंग में मीटिंग रूम में बॉल रूम में लेकर आया गया तो वहां पर यूपीआई से मीटिंग स्टार्ट हुई। यूपीआई, भारत का यूपीआई जो है वो बायलैटरल रिलेशनशिप में आया और उसके बाद फिर Modi ji ने कहा कि आईमैक कॉरिडोर के द्वारा पूरा अरब देश और भारत बहुत तरक्की करेगा और सिर्फ इकोनॉमी ही बूस्ट नहीं होगी इन दो देशों की, बल्कि आईमैक कॉरिडोर के द्वारा इन दो देशों में रहने वाले हर एक नागरिक भी ब्राइट और शाइन हो जाएंगे। अब जाहिर सी बात है कि जिस देश की इकोनॉमी बहुत बहुत बढ़ी हुई रहती है, वहाँ के हर व्यक्ति हर व्यक्ति वहाँ का कमाऊ होता है। उसके पास एम्प्लॉयमेंट होता है, उसके पास कमाने का ज़रिया होता है, उसके सर पे छत होती है, उसके पेट में रोटियाँ होती हैं। तो नौकरी अगर आपके पास है, तो शिक्षा अगर आपके पास है, तो ज़ाहिर सी बात है कि बाकी सारी लग्जेरियस लाइफ आपके पास होगी। और सबसे ज़्यादा फोकस हमारे भारत के प्रधानमंत्री ने इन दस सालों में नौकरी और शिक्षा पर बहुत ज़्यादा दिया है। इवन पसमानदा मुसलमानों को भी उन्होंने भारत में बहुत स्पीचेस दिए हैं।
ये बात आ गई कि साहब जब छूट गए तो सबको सांप सूंघ गया। अब सब कह रहे हैं यार छूट गए छूट गए, कोई अब कोई नहीं, क्योंकि सबके बयान ऑन रिकॉर्ड है ना यार, सबके बयान ऑन रिकॉर्ड है, सबने बयान दिया है, ऑन रिकॉर्ड बयान दिया है कि ये है ये है, बड़े आए विश्वगुरु बन रहे थे और ये कर रहे थे, सबने टांग खींची सरकार की। अब सरकार सक्सेसफुल हो गई, मैसिव डिप्लोमेटिक विक्ट्री। जी ट्वेंटी के बाद अगर कोई भारत ने डिप्लोमेसी में अभी तीर मारा है तो नंबर टू पे ही है, नंबर टू पे ही है। और जी ट्वेंटी से ज्यादा मुश्किल था ये, बाय द वे ये ज्यादा मुश्किल था। जी ट्वेंटी तो you know जाहिर सी बात है, लोग आए वहां, एक फंक्शन था, ये ज्यादा मुश्किल था। एक मुस्लिम देश, शरिया से चलने वाला देश, जहां पे आरोप लगा है कि यहूदियों के लिए ये लोग जासूसी कर रहे हैं, इजराइल के लिए जासूसी कर रहे हैं, वहां पे यहूदियों के लिए कितनी नफरत है, उसके बावजूद उनको मौत के मुंह से निकाल लेना और वापस सुरक्षित भारत लाना, अपने परिवार के पास वापस भेज देना, बॉस ये बहुत तगड़ी बात है। लेकिन इसमें भी
हमेशा ये ख्वाहिश ये होती है कि देखो मोदी साहब क्या कौन से प्रेसिडेंट सेट कर रहे हैं दूसरे लोगों के लिए। जिस तरह दूसरे वजीर आजम जाते हैं वो क्या करते हैं, मोदी जी डिफरेंट क्या कर रहे हैं, आने वाले दिनों में लोगों के लिए क्या वो सबक छोड़ के जा रहे हैं, ये मैं इस पे बात करना चाहूंगा। एक तो सबसे बड़ी बात ये है कि मोदी साहब ने जब कल साढ़े तीन मिलियन डायस्पोरा है, सिक्सटी से सेवेंटी थाउजेंड जो एनआरआई थे उन्होंने वहां पे साइन कर रखा था उस प्रोग्राम में आने के लिए, वो वहां पे गए और फिर उसके बाद उन्होंने फिर दोबारा वही बात की पाक भारत की करेंसी को प्रमोट करने की, यूपीआई को प्रमोट करने की। उन्होंने एक कार्ड वहां पे इंट्रोड्यूस कराया रुपया, जिससे भारतीय करेंसी प्रमोट होगी। एक तो ये बहुत बड़ी सिग्निफिकेंट बात है। दूसरा, उसके बाद उन्होंने मंदिर की बात की जाके, बैप्स जो के ऑर्गेनाइजेशन है, ग्यारह मंदिर है उनके, नवामी स्वामी नारायण जिनको वो फॉलो करते हैं, इनकी बहुत मानता है भारत के अंदर, और सताईस एकड़ के अंदर जो वो मंदिर बना है मार्वलस, और उसके जो सैंड स्टोन है सारे वो भारत से बन के गए। तकरीबन पचासी मिलियन डॉलर का खर्चा उस पर आया है। एक अमेजिंग स्ट्रक्चर खड़ा किया गया है। मैं बल्कि खुद भारत जाने से जाने के बाद वापसी पे सोच रहा था रुकूं वहां पे, और मेरी ख्वाहिश है कि अबू धाबी के अंदर एक मस्जिद है उसको विजिट करूं, इस मंदिर को विजिट करूं, दुबई शायद जाऊं गुरुद्वारा साहब, क्योंकि मेरे साथ जसदीप सिंह होंगे, वो हमेशा गुरुद्वारों को जाके उनकी भी ख्वाहिश होती है, बल्कि मेरी खुद ख्वाहिश होगी इस मंदिर को भी देखूं। ये सब मार्वलस पीस ऑफ आर्ट है जो उन्होंने बनाया है उसको।
और जिस तरीके से बनाया गया है और फिर वहां पे लोकल कल्चर को किस तरीके से सामने मद्देनजर रखा गया, वहां पे सात उन्होंने वो बड़े स्टोन के बना के एक वो साइंस लगाए हैं जो सात स्टेटों को रिप्रेजेंट करते हैं। सात यू यूएई के स्टेट्स हैं, शारजा है, बहरीन है, इन सबको। तो उसमें देखने के लायक है वो। और मैं, मेरी ख्वाहिश है देखूं, मैं बल्कि अभी तक न्यू जर्सी मंदिर में नहीं गया, मेरे वहां भी ख्वाहिश है, मेरे दोस्तों ने मुझे इनवाइट किया हुआ है न्यू जर्सी मंदिर में जाने के, देखूं वहां जाके किस तरीके से वॉलंटियरिज्म इस इस दौर के अंदर देखा जा रहा है, आ, बनाया जा रहा है। और अब इससे आगे मैं जो एक बात बताना चाहूंगा, आज मो, आज मोदी साहब ने एक और चीज को वहां पे प्रमोट किया है, भारत मार्ट को। यूएई के अंदर पहले वहां पे ड्रैगन मार्ट है जो चाइना की मार्ट है, जिसके अंदर हर चीज मुयस्सर होती है। आज Modi ji ने इफ्तिताह कर दिया है भारत मार्ट का। तो दर हकीकत अगर देखा जाए तो वो जिस तरीके से भारत को प्रमोट कर रहे हैं, वो जातियात को प्रमोट नहीं कर रहे। वो कोई जो दुबई के अंदर अपने प्रॉपर्टी लेने के चक्कर में नहीं है Modi ji, ना उनका जो साथ उनके साथ स्टाफ है, ना ही लंदन के अंदर वो किक बैक ले रहे हैं, ना ही टोरंटो के अंदर वो किक बैक पे नजर आए उनकी। ये सबसे बड़ा लेसन है दुनिया के लिए लर्न करने के लिए कि नेशनलिज्म को किस तरह प्रमोट करते हैं, अपनी कौम को किस तरह प्रमोट करते हैं, उसकी करेंसी को किस तरह प्रमोट करते हैं, उसके डायस्पोरा को। मैंने तो अब इसको डायस्पोरा भी करना छोड़ दिया है, इस्तेमाल करना टेक्नोक्रेट्स को, क्योंकि अगले पढ़ा पढ़ा के बाहर भेज रहे हैं, जूते मार मार के निकाल नहीं रहे हैं, पढ़ा पढ़ा के भेज रहे हैं। इंडिया का, भारत का सबसे बड़ा दुनिया के लिए वेपन जिस वक्त है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और इस वक्त वो सर चढ़ के बोल रहा है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट।